शुमन गिल ने हारदिक को लेकर कहा आपने मुझ पर किया भरोसा आपकी वज़े से लगाया शतक टीम इंडिया की उपनिंग बलेबाद शुमन गिल ने न्यूजरेंड के खिलाफ तीसरे टीचूंटी मुकाबले में 126 रन की नाबाद पारी खेली गिल को उनके शांदार प्रफॉर्मेंस के चलते प्लेयर अफ़ दा मैच होना गया आपको बता दें कि गिल की पारी के दम पर ही भारतिय टीम ने निरधारित 20 ओवर में पहले बलेबाजी करते हुए 234 रन का विशाल स्कोर बनाया भारतिय टीम ने यह मुकाबला 168 रन से अपने नाम भी किया न्यूजिलेन की टीम 66 रन पर ओल आउट हो गई आपको बता दें कि मैच के बाद हार्दिक पांडिया ने शुबंगिल का इंटर्व्यू लिया जिसमें गिल ने बताया कि कप्तान हार्दिक के कारण ही वह शतक लगाने में सफल हो पाए हैं मैच के बाद BCCI ने एक वीडियो शोशल मीडिया पर शेयर किया जिसमें कप्तान हार्दिक पांडिया शुबंगिल के साथ बातचीत करते हुए नजर आए और इस वीडियो में शुबंगिल ने अपने शतक का श्रे हार्दिक पांडिया को दिया उन्होंने कहा कि T20 में उनका प्रदशन अच्छा नहीं था इसके बाद भी कप्तान यानि कि आपने मुझ पर भरोसा किया मुझ पर विश्वास बनाए रखा इसी वज़े से मेरा प्रदशन सुदर पाया मैट के बाद जारी कि एक वीडियो में पांडिया गिल के प्रदशन की तारीफ करते हुए नजर आए जिसके बाद यूओ उपनर कहते हुए नजर आए कि मैं T20 में अच्छा प्रदशन नहीं कर पा रहा था मैं खुद इससे संतुष्ट नहीं था इसके बाद गिल कहते हैं कि मैं अपने पिता की भी अपेक्षाओ पर खड़ा नहीं उतर पा रहा था मेरे लिए जरूरत थी कि कप्तान मुझे बैक करें ऐसे में आपने मुझे पर विश्वास जताया मुझे आपका समर्थन मिला अची तरीके से बले बाजी करनी है और इसी वज़े से मैं इस माच में शतक लगा पाया जो आपने मुझे कहा कि शॉर्ट सेलेक्शन कैसे रखना है आपने मुझे ओन फिल समझाया कि एक चक्का लगाने के बाद कैसे अगली गेंद को समल कर खेलना है उसने मेरे अंदर कावलिक अंदर शांदार पारी के खेलने में कामयाब हो पाया बता दें कि शतकवीर गील ने ये भी कहा कि जब मैं सेंटेनर के खिलाब बड़ा शॉर्ट मारने की कोशिच करा था तब आपने ही मुझे समझाया कि किस तरीके से दूसरे गिंद बाजों के खिलाफ जाकर रि पर चार विकेट लिए और सबसे बड़ी बात की टी मिडिया ने ये सीरीज जी ती शुब मंगिल और हर्दिक पांडे की इंटर्व्यू का ये वीडियो शोचल मेडिया पर थे जिसे वाइरल है आपकी जो कुछ राय है कमेंट करके जरूर बता है वीडियो को लाइक शेर चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें नमस्कार